हाई फ्रेंड्स हम लोग फिर से मिल रहे हैं इसलिए तो मैं आपको कहना चाहती हूँ कि आज मैं एक गुड मैनर्स पे एक वीडियो बना रही हूँ वो वीडियो आपको अच्छी लगे नहीं अच्छी लगे मुझे नहीं पता तो पहले तो मेरा important topic है यह बहुत important topic है और मेरा important topic यह है good manners पे कि good manners हमारे अंदर बहुत जरूरी होना चाहिए है पेडेंट्स में हर एक अदमी में तर्की में हर किसी में good manners बहुत जरूरी होते हैं इससे में आप सभी बच्चे को सबाह देती हूँ यह, कि मैं भी बच्ची हूँ, तो मेरे अंदर बहुत good manners हैं, तभी मेरे ममा बहुत प़यार मेड़, बूदि डाणती में ज़ादा, बेखना करती हैं बहुत, आपकी ममिया बहुत जाद आपको प्यार करती हैं, आपकी ममा से रहोगे, behavior अच्छा रखोगे, तो आपकी ममा और भी जादा प्याद करेंगे आपको. और भी जादा नहीं, उतना ही करती है, जैसे करती हैं, बट आपकी ममा आपको बहुत जाथ अच्छा मानेगे कि मेरा बच्छा इतना अच्छा है, वहाँ कितना अच्छा है कितने अच्छे good manners है इसमें वही मेरी मामा बोलती है और मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि मैं कुछ points बोलूँगी वो आपको means follow करने है कि मैं ऐसे से करूँगा ऐसे से करूँगी तो मैं ममा मुझे ज्यादर डांटेंगी नहीं ठीक है तो मेरे ये है points पहली बात पहला number आए कि ममा पापा कोई भी हो किसी से गुस्से से नहीं बात करनी number दो बात हमें hand wash पहले खाने के से पहले और खाने के बात जरूर करने चाहिए ताकि हमारे hands dirty now number three बात हमें means के साफने करने माना चाहिए नाकि में उनको means ऑकार करने कि नहीं मैं नहीं करूँगा मैं नहीं करूँगी ठीक है number four हमें पहले कि हमें अपनोंबख time पर करने चाहिए तभी हम खेल पाएंगे मस्ती कर पाएंगे और नमबर पांच बात आप अपनी ममा को तंग मत कीजिए तंग मत करना पढ़ा ही करते रहना ऐसी करते रहना और भी पॉइंट्स है उपना आपको इतनी पॉइंट्स बता रही हूं इनको जरूर फॉलो कीजिए ठीक है थांक यू and have a nice day और सभी सोच रहेंगे मैं इंगलिश में भी बात करी हूं और तो आपको शुब दिन हो और थांक यू वेरी मुच धन्यवाद